दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूं Home Credit hidden charges के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Home credit से आप कोई भी चीज़ फाइनेंस करा सकते हैं, मतलब फ़ोन फाइनेंस करा सकते हैं, पर्सनल लोन ले सकते हैं, प्रॉपर्टी अगेंस्ट लोन तक भी जो है वो आप Home credit से ले सकते हैं। लेकिन मैं आपको आज ऐसा चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आपको ये पता चलेगा कि Home credit कैसे Hidden charges लगाती है जो आपको पता तक नहीं चलता। मैं आपको एक एग्जांपल की तरह समझाता हूँ। मान के चलिए कि आपकी सैलरी तीस हज़ार रुपये है, आपके पास Home credit की तरफ से कॉल आता है कि सर आपको दो लाख रुपए का पर्सनल लोन दिया जा रहा है। उस केस में आप क्या देखते हैं, rate of interest, monthly EMI. अब मान के चलिए कि उसने बोला कि आपका दो लाख के ऊपर हर महीने का चार हज़ार रुपये का ईएमआई जाएगा। तो हम क्या सोचते हैं कि चलो मेरे तीस हज़ार से चार हज़ार गया तो ट्वेंटी सिक्स बाकी जो रह गया मेरा एक्सपेंस के लिए, बाकी जो है वो मैं किस तरीके से एक्सपेंस करता हूँ वो डिपेंड करता है उस कस्टमर के ऊपर। मतलब यहाँ पर मैंने तीस हज़ार रुपये में से चार हज़ार सिर्फ Home credit का ईएमआई गया। लेकिन क्या आपने एक मिनट रिवाइंड करके देखा कि जो दो लाख रुपये पे रेट ऑफ इंटरेस्ट लग रहा है और जो मंथली ईएमआई निकल के आ रही है, क्या वो एक्चुअल है? तो दोस्तों मैं आपको अपने फ़ोन पे लेके चलता हूँ और वहाँ पर दिखाता हूँ कि Home credit कैसे Hidden चार्ज लगाती है जो आपको पता तक नहीं चलता। तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखें ताकि आपको सही से समझ में आ जाए कि Home credit किस तरीके से जो है कस्टमर को एक तरीके से बेवकूफ़ बनाती है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं।
जैसा कि दोस्तों आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये मैंने Home credit का ऐप ओपन किया हुआ है। यहाँ पर आप एक अमाउंट देख रहे होंगे सिक्स नाइन सेवन वन। ये मेरा मंथली ईएमआई है जो मैं Home credit को हर महीने पे करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर सिर्फ आपको तीन चीज़ पे फोकस करना है। लोन अमाउंट पे जो दो लाख रुपए का है, रेट ऑफ इंटरेस्ट पे जो sixteen point eighty three percent का है, और टेन्योर पे जो फोर्टी एट मंथ आपको दिख रहा होगा, फोर्टी एट ई एम आई मतलब चार साल का टेन्योर यहाँ पर मैंने लिया हुआ है। तो दोस्तों Home credit के हिसाब से दो लाख रुपए पे मतलब टू लाख रुपीस अमाउंट पे वो sixteen point eighty three percent का रेट ऑफ इंटरेस्ट 48 मंथ्स के लिए लगाती है, तो उनका ईएमआई कैलकुलेट होके आता है सिक्स नाइन सेवन वन। दोस्तों हम में से काफ़ी लोग, मतलब सभी लोग क्या करते हैं कि जब कहीं से कॉल आती है, NBFC की बात कर रहा हूँ मैं, बैंक की बात नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर, जो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है जैसे Home Credit, bajaj finserv और भी काफ़ी सारे लोन के ऐप जो है जो कस्टमर को लोन देते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं कि सिर्फ ईएमआई पता करते हैं और रेट ऑफ इंटरेस्ट पता करते हैं कि क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहे हैं और ईएमआई क्या निकल के आ रही है। अब मैंने आपको एक एग्जांपल दिया था कि अगर किसी का तीस हज़ार रुपये का सैलरी है, उसको एक कॉल आई कि सर आपको ये लोन जो है वो दिया जा रहा है, उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट ये रहेगा, मंथली ईएमआई ये रहेगी, तो हम क्या सोचते हैं कि चलो यार तीस हज़ार की सैलरी है, तीन हज़ार ईएमआई कट भी रहा है, कोई बात नहीं, ले लेते हैं लोन, बाकी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो घर के एक्सपेंस के लिए या इधर उधर के लिए जैसा यूज़ करना चाहे उसे यूज़ कर सकता है।
लेकिन आपने वो तीन हज़ार का जो ईएमआई पे कर रहे हैं, क्या वो एक्चुअल रेट ऑफ इंटरेस्ट और लोन अमाउंट को कैलकुलेट करके बनाया गया है? यहाँ पर आप थोड़ा समझिए दोस्तों कि यहाँ पर Home credit के हिसाब से दो लाख रुपए के लोन के ऊपर सिक्सटीन रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा के फोर्टी एट मंथ्स के लिए सिक्स नाइन सेवन वन का ई एम आई बन के आता है। अब मैं आपको यहाँ पर कैलकुलेटर पे लेके चलता हूँ, ई एम आई कैलकुलेटर पे। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी सारा चीज़ सेलेक्ट किया हुआ है। आप देख रहे होंगे दोस्तों, दो lakh loan amount, rate of interest sixteen point eighty three, tenure four year का जो एक्चुअल मेरा ई एम आई बनना चाहिए था वो फाइव सेवन फाइव थ्री बनना चाहिए था। ये दोस्तों मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि कुछ दिन पहले मैं अभी बैंक में गया था तो बैंक वालों ने मेरे को ये बात बताई और मेरे को अभी तक इसके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं था, कुछ भी मतलब मेरे को बस इतना पता था कि बस मैं एक ई एम आई पे कर रहा हूँ सिक्स नाइन सेवन वन का, और इसके अलावा मेरे को इसके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है दोस्तों, लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप देखिए कि अगर आप एक बैंक से लोन लेते हैं और एक NBFC से लोन लेते हैं तो कितना डिफरेंस होता है, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि आज तक हमने जो लोन लिया हुआ है तो उसमें हमने क्या-क्या गलती की है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि इनके तरफ से जो बताया गया है, मतलब Home credit वहाँ पर बता रही है कि दो लाख के रुपए के लोन के ऊपर sixteen point eighty three rate of interest के हिसाब से फोर ईयर के लिए वहाँ पर आप देख रहे होंगे कि कितनी ई एम आई आ रही है, सिक्स नाइन सेवन वन, और यहाँ पर कितनी आ रही है, five seven five three. Difference है दोस्तों यहाँ पर ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का है, मतलब हर महीने जो है मैं extra twelve hundred rupees home credit को पे कर रहा हूँ। अब फोर्टी एट मंथ्स के लिए ये हुआ तो दोस्तों हर महीने का बारह सौ रुपये, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ हर महीने मैं एक्स्ट्रा पे कर रहा हूँ। तो आप कैलकुलेट कर लीजिए fifty to sixty thousand rupees मैं जो है Home credit को पे करूँगा आगे आने वाले जितने भी उनकी ई एम आई बची हुई है। तो दोस्तों मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि अगर आप किसी भी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी से लोन ले रहे हैं तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान दीजिए। अब मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि एक्चुअल वो लोग क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रहे हैं। मैंने आपको जैसे कि बताया कि वहाँ पर Home credit में मेरे को सिक्सटीन पॉइंट एटी थ्री बताया गया है, लेकिन वो एक्चुअल नहीं है। अब एक्चुअल क्या है अब वो देख लीजिए। अब यहाँ पर जो ये स्लैब देख रहे होंगे दोस्तों, ये मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव का ही दिखा रहा है, लेकिन ट्वेंटी फाइव का भी करने में यहाँ पर ई एम आई आ रही है सिक्स सिक्स थ्री वन, लेकिन अब मैं इसको जो है वो कर देता हूँ ट्वेंटी एट परसेंट। अब आप देख रहे होंगे ई एम आई कितनी आ रही है, सिक्स नाइन सेवन जीरो। वहाँ पर आपने देखा कि जो मेरा मंथली ई एम आई है वो सिक्स नाइन सेवन वन है। तो एक्चुअल जो Home credit मेरे से रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर रही है वो ट्वेंटी एट परसेंट चार्ज कर रही है, ना कि sixteen point eighty three percent. तो दोस्तों मैं इस वीडियो को इसलिए बना रहा हूँ ताकि आपको ये ध्यान रहे कभी भी आप NBFC से लोन लेते हैं, मतलब Home Credit, bajaj finserv और बाकी जो लोन के ऐप आते हैं वहाँ से लोन लेते हैं, तो आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए, ताकि कल के डेट में अगर आप कहीं लोन लेते हैं तो आप भी जो है जिस तरीके से मेरे साथ हुआ ऐसा आपके साथ ना हो। मेरे को ये किसी बैंक वाले ने बताया तभी मेरे को इसके बारे में पता चला, नहीं तो मेरे को पता चलता ही नहीं। मैंने इसके ऊपर और भी वीडियो बना रखे हैं दोस्तों, प्लीज़ उसको आप एक बार देखना ज़रूर ताकि आपको सारी बातें क्लियर हो पाए। तो मैं यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि अब आपने देखा होगा कि मेरे Home credit पे जो मंथली ईएमआई जा रही है वो सिक्स नाइन सेवन वन की जा रही है। एक्चुअल लगना चाहिए था फाइव सेवन फाइव थ्री का। तो मतलब जो मेरे को हर महीने एक्स्ट्रा मेरे को पे करना पड़ रहा है वो one thousand two hundred eighteen rupees एक तरीके से हिडन जो है मैं पे कर रहा हूँ हर महीने। अब वहाँ पर मैंने जो लोन लिया हुआ है वो फोर्टी एट मंथ्स का लिया हुआ है, तो मैं अगर इसे मल्टीप्लाई कर देता हूँ फोर्टी एट मंथ से तो फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज़ जो है मैं एक्स्ट्रा Home credit को पे करूँगा। ये मेरे को इसके बारे में कुछ पता नहीं था, अगर मेरे को ये पता होता तो मैं लोन ही नहीं लेता Home credit से। तो दोस्तों इस बात का आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।